नमस्ते दोस्तों, मैं सोमनाप पगार, आप सबका आज के इस वीडियो में स्वागत करता हूँ दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा, आप आपका जिमेल आईडी कैसे डिलिट करें, इसके बारे में जानकारी तो चलिए शुरू करते हैं, आज का वीडियो दोस्तों, आपको आपका एमेल डिलिट करने के लिए जिमेल डिलिट करने के लिए सबसे पहले आपका जिमेल लॉगिन करना होगा, या पर मैं जिमेल नाम पर क्लिक करता हूँ sign in to continue to gmail यहापर मैं login करने के लिए gmail id एंटर करता हूँ gmail id एंटर किया अभी next बटन पर क्लिक करूंगा login करने के लिए यहापर मुझे password एंटर करना होगा password एंटर किया अभी next बटन पर click कर रहा हूँ दोस्तों आप देख सकते यहापर gmail login हुआ है यहापर आपको यह gmail delete करना है यह मैं आप पास बताने वाला हूँ दोस्तों अगर चानल पर नए हो तो चानल सब्सक्राइब कीजिए notification के लिए bell icon प्रेस कीजिए video like कीजिए share कीजिए यह वीडियो अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि सबको यह वीडियो का use हो दोस्तों gmail account delete करने के लिए आपका profile photos जहाँ पर दिखता है या फिर आपके नाम के initials जहाँ पर दिखते है वापर click करके manager or google account यह बटन पर आपको click करना होगा तो आपको delete करने के लिए shortcut मिल जाएगा या पर आपको privacy and personalization एट आप पर click करना होगा जोस्तों या फिर आप setting बटन पर click करेंगे फिर से आपको see all settings पर click करना होगा ये settings में आपको accounts and import इस नाम पर click करना होगा इसके बाद आपको other google account settings पर click करना होगा जैसे कि मैंने आपको बताया या पर आपको privacy and personalization ये नाम पर click करना होगा इस नाम पर मैं आभी click करना हूँ या पर scroll करके आप देख सकते है delete a service और यूर account या पर आपको जो service नहीं चाहिए वो भी delete कर सकते हैं या फिर आपका पर click करूँगा ये tap पर click करूँगा आप देख सकते हैं delete a google service पतलब google की कोई भी service चाहसे आप delete कर सकते हैं आपका Gmail account delete करने से पहले आप आपका data download कर सकते हैं या पर मुझे ये account delete करना है delete your account ये नाम पर ये tap पर click करना हूँ to continue first verify hits you अगर आपको आपका account delete करना है या पर गूगल को verify करना होगा ये delete करने वाल account order user ही है या पर मैं आपी password एंटर करूँगा next button पर click करूँगा दोस्तों Google आइसे ही किसी account delete नहीं करता वो सब जाज परतल कर लेता है verify कर लेता है delete your Google account या पर Google आपको बार बार बताता है आप verify किजिए अगर आपको सही में account delete करना है तो ही किजिए ये account delete करने के बाद आपकी सब services आप पर delete हो जाएगी आपका कुछ data भी आपर नहीं रहेगा आपका data delete हो जाएगा फिर भी आप अगर ये Gmail account delete करना चाहते है तो download your data ये आप पर click करके आप सब आपका data download कर सकते है download your data ये आप पर मैं अभी click कर रहा हूँ आपको जो भी कुछ download करना है ये सब आप select करके download कर सकते है या पर आप create export पर click करके आपका data ये आपर backup ले सकते है download कर सकते है ये account अभी delete करना है इसलिक मुझे आप पर ये check box tick करने होंगे अगर इस Gmail account holder के कुछ financial transactions pending है तो इसके लिए ये account holder responsible रहेगा last में मैं tick कर रहा हूँ कि मुझे ये permanently सब data delete करना है ये account delete करना है मैं delete account ये number click कर रहा हूँ your Google account and all its data have been deleted आपका Google account और उट से related जो भी data था ये सब delete हो गया है ये सब delete हो चुका है अगर किसी से गलती से अपना account delete हो जाता है तो कोई बात ही Google आपको आपका account record करने के लिए chance देता है कुछ time period में उसके लिए आपको account support पर क्लिक करना होगा और वह आपके कुछ steps होगी वह follow करनी होगी तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आपको आपका Gmail account ऐसे delete करें उसके बारे में detail जान करें दी है अशा करता हूँ आज का वीडियो आपको useful रहेगा ऐसे वीडियो देखने के लिए चानल सब्सक्राइब किजिए नोटिफिकेशन के लिए आपकोन प्रेस किजिए इस वीडियो देखके लाइक करके शेयर किजिए धन्यवाद